Hi good morning everyone, I hope कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे और लाइफ में काफ़ी अच्छा कर भी रहे होंगे। तो आज हम बात करेंगे Manforce की टैबलेट के बारे में। हम बात करेंगे Manforce का यूज़ कहाँ करते हैं और इसके side effect क्या हैं, इसका मार्केट रेट क्या है और इसको, इसकी डोज क्या है, मतलब इसको कैसे लेना होता है। तो सबसे पहले हम बेसिक जान और देखिए Manforce एक ओरली एक्टिव ड्रग है जो मार्केट में उन्नीस सौ अट्ठानवे में आया था। सबसे पहले यूएस में, फिर दो साल बाद भारत में आया। अब ये Manforce की अब हमने बात की, Manforce मैनकाइंड कंपनी का एक प्रोडक्ट है और जो हम यूएस वाली बात कर रहे थे वो यूएस अलग ब्रांड था, ठीक है। चलिए अभी हम एक मतलब ब्रांड नेम हो गया, इसका कंपोजिशन क्या होता है। देखिए Manforce में जो कंपोजिशन होता है वो होता है सिल्डेनाफिल साइट्रेट। अब सिल्डेनाफिल साइट्रेट दो स्ट्रेंथ में आता है, एक आता है फिफ्टी एम जी में, एक आता है हंड्रेड एम जी, और ये टैबलेट फॉर्म की हम बात कर रहे हैं। और इसका जो यूज़ किया जाता है वो होता है इसका इरेक्टाइल डिस्फंक्शन में और सेक्सुअल एक्टिविटी को इम्प्रूव करने के लिए। इंडिया में ये बहुत ज़्यादा उपयोग भी किया जा, जाने, किया जाने लगा है। अब यहाँ पे एक दो क्वेश्चन आते हैं। पहला क्वेश्चन ये आता है कि अगर आप इसको खा लें और सेक्सुअल एक्टिविटी ना कर पाएँ तो क्या होगा। तो देखिए होगा कुछ नहीं, बस कुछ कॉमन side effect हो सकते हैं, जैसे आपका ब्लड प्रेशर लो हो सकता है, आपके चेहरे पे आ, मतलब दाने से निकल सकते हैं और आपका ड्राई माउथ हो सकता है। तो सेकंड नंबर का क्वेश्चन आता है कि अगर ये मतलब सिल्डेनाफिल, सिल्डेनाफिल या Manforce की टैबलेट अगर लेडीज़ खा ले तो उसको क्या होगा। देखिए लेडीज़ को ये जरा भी काम नहीं करेगी, तो मैं ये आपका डाउट पहले ही क्लियर कर देता हूँ। सेकंड, लेडीज़ के लिए अलग मतलब फीमेल वियाग्रा आती है, उसका हमने अलग से एक सेपरेट Video बनाया हुआ है, तो आप ज़्यादा जानकारी के लिए हमारा सेपरेट Video देख सकते हैं। तो अभी बात आती है ये काम कैसे करता है, सिल्डेनाफिल जो है वो काम कैसे करता है। देखिए सिल्डेनाफिल की जो टैबलेट है वो पेनिस की जो ब्लड वेसल्स होती है उसको डायलेट करता है। डायलेट मतलब थोड़ा चौड़ा कर देता है, जिसके कारण जो ब्लड फ्लो है, ब्लड का फ्लो तेज हो जाता है और वो जो पेनिस का जो टॉप है उस पर आकर रुक जाता है, जिसकी वजह से पेनिस का जो साइज है और मोटाई है वो थोड़ा इंक्रीज हो जाता है और स्टैंड, स्टैंडिंग की पोजीशन में आ जाता है, ठीक है।
मतलब इस टाइटनेस आ गया है और टाइटनेस कि अभी मतलब एक अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं मतलब अच्छा परफॉर्म करेंगे अब। इस थोड़ा ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है एक्चुअली ठीक है? तो अगर हम बात करें क्या ये टाइमिंग बढ़ाता है? नहीं, ये टाइमिंग बिल्कुल नहीं बढ़ाता है, ठीक है? चलिए, अभी हम बात कर लेते हैं सेल्फ लाइफ की मतलब ये कब तक आपकी बॉडी में रहता है? तो देखिए, चार से छः घंटे तक ये आपकी बॉडी में रहता है मतलब चार से छः घंटे तक बात करते हैं। सॉरी, टैबलेट की अगर हम बात करते हैं, चार से छः घंटे तक ये आपकी बॉडी में टैबलेट रहती है। अभी हम बात कर लेते हैं side effect. देखिए, कोई भी ड्रग लेने से पहले आपको उसके side effect पता होने चाहिए। तो हम बात करते हैं यहाँ पे side effect की। तो देखिए, side effect पहले नंबर पे आता है आपका, आपको सर दर्द हो सकता है, आपकी नाक ठस सकती है, आपको सुस्ती सी आ सकती है, आपके चेहरे पर दाने से हो सकते हैं, बीपी आपका गिर सकता है, आपको दस्त लग मतलब लूज मोशन हो सकते हैं, आपको जलन सी हो सकती है। अब सिडनाफिल की टैबलेट को लेने से पहले कुछ सावधानियां बरतनी होती हैं। अगर आपकी मेडिसिन इथ्रो एरेथ्रोमाइसिन चलती है तो आपको 48 घंटे के बाद मतलब अड़तालीस घंटे तक ये टैबलेट नहीं लेनी है सिडनाफिल की। कीटाकोनाजोल अगर आपकी चलती है तो 48 घंटे तक आपको ये टैबलेट लेनी नहीं है। वेप्रामिल चलती है तो आपको नहीं लेना है। सिमिटाडीन आपकी चलती है तो आपको नहीं लेना है। तो ये कुछ मेडिसिन है जिनके साथ में इसका हैवी इंट्रैक्शन है, तो आपको अगर आपकी ये मेडिसिन चलती है तो आपको सावधानियां बरतनी है और ज़्यादा मतलब आपको विदाउट डॉक्टर्स के कंसल्ट के ये टैबलेट नहीं लेनी है अगर आपकी ये मेडिसिन चलती है।
अभी हम इसकी डोज की बात करते हैं। तो देखिए, इसका जो डोज है सेक्सुअल एक्टिविटी करने से एक घंटे पहले दूध या पानी के साथ आपको लेना होता है।